Hello everyone, good afternoon and जय हिंद। मैं भी आप सभी का स्वागत करता हूं Exampur Defence Warrior YouTube channel पे। कैसे आप सब लोग? बढ़िया। तो नेवी की वैकेंसी बस ये समझ लीजिएगा, जो मुझे आज बात हुई पता चला थोड़ा बहुत कि थोड़ा सा भी टाइम लग सकता है नेवी की वैकेंसी में, मैं ऑनेस्टली बताऊं, बट बढ़िया वैकेंसी है, आएगी जल्दी। और टाइम लगने का मतलब ये नहीं कि एक डेढ़ महीना ना, टाइम लगने का मतलब 10 से 15 दिन है, इसके अंदर आपकी वैकेंसी आ जाएगी। और नेवी की वैकेंसी की थोड़ी सी एक खास बात ये होती है कि जिस दिन नोटिफिकेशन या फॉर्म डेट आता है, यू निकालेंगे फॉर्म भरो और यू निकालेंगे एग्जाम दो, मतलब आपको मौका ही नहीं मिलेगा सांस लेने का। आपका जिस दिन नोटिफिकेशन आएगा तुरंत डेट आएगा, जल्दी से जल्दी आपका फॉर्म भरवाते, जल्दी से जल्दी आपका एग्जाम लेते, बिल्कुल टाइम खराब नहीं करते। ऐसा नहीं कि पूरा एक साल का प्रोसेस होता है, 5-6 महीने आराम से आपका रिटर्न करवा रहे, फिर ये करवा रहे, फिर ऐसा नहीं भाई साहब, 2-3 महीने में निपटा के साइड कर देते हैं। तो बिल्कुल मतलब सच बताए, आप सोचो कि इतनी ज्यादा, अभी दिखाऊंगा मैं क्या क्या चीजें इसमें हमें पढ़ना पड़ेगा, पूरा कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस, काफी अच्छा खासा मेहनत करना होता है। और इसके लिए सिर्फ 60 से 70 दिन खूब जाएगा तो 80 दिन, 80 दिन के अंदर पूरा प्रोसेस करना होता है। तो बहुत मुश्किल टास्क होता है। जो बच्चे इंतजार करते हैं कि हमारा नोटिफिकेशन आएगा तब मैं तैयारी करने के लिए लगूंगा, ये थोड़ा सा गलत डिसीजन होता है, खासकर नेवी को लेकर। अब की बार एयरफोर्स में बच्चे इस चीज को लेकर परेशान हुए थे कि 60 से 70 दिन, 70 दिन I think या 71 दिन दिए थे इसी के आसपास। तो थोड़ा सा ना आपको पहले से प्लानिंग और तैयारी करना स्टार्ट करनी पड़ेगी ना, क्योंकि आप किस चीज की तैयारी करो आपको पता है, और जब आपका डिसीजन बहुत फिक्स है कि हमें यही करना है या डायरेक्शन में आप जा चुके हो, मेंट-, अपने मेंटेलिटी को चेंज कर चुके हो कि मुझे इसी में जाना फिक्स है, तो फिर उसकी तैयारी को लेके, उसको लेके फिर वेट करने की जरूरत नहीं है ना। फिर आपको कूदना है मतलब कूदना, आपको तैयारी स्टार्ट करनी है। तो बात करते हैं यहाँ पे बेटा, जो नई vacancy navy SSR MR zero दो दो हजार चौबीस की आने वाली है, उसका क्या रिटर्न पूरा सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है। तो सिलेक्शन प्रोसेस को हम लोग 3 कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है आपका फेज 1, दूसरा होता है फेज 2 और तीसरा होता है फेज 3। पहले फेज की बात करेंगे, आप सभी लोग ऑनलाइन फॉर्म भरोगे, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम ये फेज 1 का है। फेज 1 मतलब सबसे पहला जो रिटन एग्जाम होता है, और ये जो रिटन एग्जाम होता है बेटा ये ऑनलाइन होता है। क्या होता है? ऑनलाइन, यानी सीबीटी बोले तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। जैसे आप एयरफोर्स का देते हो वैसे जैसे कोस्ट गार्ड का आपका होता है। ओके, यहाँ पे बेटा निगेटिव मार्किंग बिल्कुल होती है, हाँ जी होती है। सिलेबस की बात करेंगे पूरा, ये हमारा है सेकेंड फेज। ये क्या है, इसको मैं सेकेंड फेज की कैटेगरी में पूरा का पूरा रखता हूं। अब यहां पे देखोगे PFT physical fitness test, common चीज आपको पता है सभी डिफेंस में होता है। मेडिकल होगा ही होगा, डॉक्यूमेंट आपका चेक करेंगे ही चेक करेंगे। लेकिन ये रिटर्न क्या है, देखिए जैसे एयरफोर्स में 2 स्टेप प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। पहला फेज 1 होता है रिटर्न, उसके बाद आपका इंटरव्यू जैसा होता है। यहां पे इंटरव्यू नहीं होता, लेकिन एक बार और ये रिटर्न ही लेते हैं।
जो ये रिटर्न होता है बेटा इसके मुकाबले बहुत आसान होता है। कट ऑफ भी थोड़ा सा लो जाता है, कह दीजिए लो मतलब कि क्योंकि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं होती इसलिए थोड़ा सा बराबर दिखता है, बट ओवरऑल देखोगे निगेटिव मार्किंग को हटा दिया जाए, इंक्लूड कर लिया जाए तो ये लो जाता है। दूसरी चीज मैं सिंपल भाषा बताऊं, जो भी बच्चे इस रिटन एग्जाम को निकालते हैं, आप सभी लोग इसको निकाल लेते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। किसी किसी बच्चे को होता है, मैं नहीं कहूंगा सबको नहीं होता, क्योंकि रिटर्न लेने का मतलब कोई ना कोई तो निकलेगा ही, लेकिन हाँ जो परसेंटेज होता है वो बहुत कम होता है। तो आप अगर ये रिटर्न निकालिए तो ये मुश्किल नहीं आता। अब यहाँ पे आती बात फिजिकल, मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। फिजिकल की तैयारी आप लोग कर ही रहोगे, दौड़ वगैरह लगा ही रहोगे, क्या क्या होगा अभी मैं बताऊंगा आपको पूरा डिटेल में। मेडिकल आपका जो नॉर्मल मेडिकल होता है डिफेंस को लेके वही आपका होगा, हाइट वेस्ट, आपका चेस्ट चेक होता है, आपका हाइट चेक होता है, knock knee, flat foot, carrying angle, ये सारी चीज आपका नोज होता है, ईयर होता है, है ना, पूरा सब कुछ होता है आपका। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो कि आपका डॉक्यूमेंट आपके एज अ प्रूफ चाहिए कि आप यही के नागरिक हो और पूरा डिटेल ना, तो ये आपका होने वाला। अब जब इस रिटर्न की हम बात करेंगे, इसका सिलेबस क्या सर, इसका दोनों का सिलेबस सेम है, आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं ना। अब इस रिटर्न की बात करते हैं स्टेप वाइज। सबसे पहले हम रिटर्न की बात करते हैं, फिर पीएफटी, फिर मेडिकल, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। सबसे पहले रिटर्न की बात करेंगे बेटा, तो यहां पे आपको एसएसआर एमआर दो वैकेंसी होती है, ये बारहवीं पास पे होती है वो पीसीएम के साथ, और ये आपकी दसवीं पास है। अब दसवीं पास पीसीएम मत बोलना क्योंकि दसवीं पास पीसीएम नहीं होता है, वो आपका नॉर्मल सब्जेक्ट होता है। बात करेंगे एसएसआर के अंदर आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिलता है चार चैप्टर के साथ। ये लिखा चार, एक्चुअली यहाँ पे पांच चैप्टर आते हैं, पांच सब्जेक्ट आते हैं। मैं बताता हूँ कौन कौन सा। सबसे पहले आपका मैथ फिक्स है बेटा, ये पच्चीस क्वेश्चन आना तय है, ये सबसे अच्छा होता है आपका। इंग्लिश आपका पच्चीस फिक्स है। एयरफोर्स की बात करेंगे तो वहां बीसी आता है ना। अब बात करेंगे जीके, इसके पास 25 क्वेश्चन, बट ये 25 क्वेश्चन जो है ना ये इन दो चैप्टर में दो सब्जेक्ट में बढ़ता है। एक होता है इसको जीए टोटल बोलते हैं हम लोग, जीके जीएस वाला जो आपका पोर्शन होता है, और दूसरा इसमें रीजनिंग के भी कुछ क्वेश्चन होते हैं, तो आपको रीजनिंग भी पढ़ना पड़ेगा। और सुनिएगा यहाँ पे तो आपको चार ऐसे दिख गया। अब सुनिएगा साइंस के अंदर भी बेसिकली दो सब्जेक्ट आते हैं, फिजिक्स होता है और साथ ही साथ केमिस्ट्री बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चन। फिजिक्स का क्वेश्चन पूछोगे बेटा तो बीस के आसपास होता है, और तीन से चार, चार से पांच क्वेश्चन कह दीजिए आपका केमिस्ट्री बायोलॉजी से यहां से आ जाता है ना। ये इक्कीस के आसपास आता है तो यहां से चार दे देगा, बीस देगा तो पांच दे देगा। यानी ओवरऑल सब्जेक्ट काउंट करोगे तो दो दो चार दो छह सब्जेक्ट आपको पढ़ने। यहां पे लिखा चार है लेकिन टोटल छह सब्जेक्ट हमें पढ़ने होते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये थोड़ा सा मुश्किल टास्क है ना, क्योंकि सिलेबस ज्यादा लेंथी लग रहा है आपको, बट उतना मुश्किल नहीं होता। अभी मैं आपको स्ट्रेटजी बताता हूं। एमआर वाले बच्चे जो तैयारी करेंगे आप लोग देख लेना, आपके लिए 25 क्वेश्चन का सेक्शन मैथ और साइंस मिला के एक साथ देता है, और जीके का अलग 25 होता है, ठीक है। और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन इसमें भी देखने को मिलते हैं जीके वाले पोर्शन में, ओके। तो ये है आपका, ये एक साथ मिला के देता है, ये एक साथ मिला के देता है। यहां पे सेक्शनल कट ऑफ होते हैं बेटा आपका मैथ इंग्लिश साइंस, आपको जीके इंडिविजुअल भी पास होना जरूरी है, ओके। बहुत कम होता है लेकिन होता है, स्टेट वाइज निकलता है।
तो देख लेंगे आप सब लोग, ये आपका पूरा सिलेबस होने वाला है। ओके, सिलेबस में कोई कमी नहीं, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया। मैथ है, इंग्लिश है, साइंस के अंदर टोटल दो से तीन सब्जेक्ट करिए, केमिस्ट्री बायोलॉजी एक ही साथ पढ़ लेते हैं हम लोग, और बीस के आसपास आपका फिजिक्स का क्वेश्चन जाता है। जीके के अंदर आपका कुछ रीजनिंग हो जाता है और बाकी सब मैक्सिमम जीके होते हैं। एमआर का आपके सामने। ओके, आगे बात करेंगे हम सभी लोग, अब एग्जाम होता कैसे। एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा, एक घंटे आपको मिलेंगे एसएसआर में और आपको मिलेंगे तीस मिनट एमआर में। सर दोनों का फॉर्म भर सकते हैं, दोनों का फॉर्म जनरली बच्चे आजकल भर देते हैं क्योंकि दोनों का एग्जाम डेट अलग अलग रख रहे हैं आजकल, जो कि पिछली बार भी देखने को मिला था। एमआर पहले दिन था, एसएसआर दूसरे दिन से स्टार्ट किए थे ना, तो आप दोनों भी भर सकते हो आप चाहो तो। ड्यूरेशन की बात करेंगे बट कोलैप्स भी हो सकता है, इसकी मैं गारंटी नहीं लूंगा क्योंकि कई बार ऐसा देखने को मिलता है, कई बार नहीं मिलता, ये थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा आपको, आपकी किस्मत है। ड्यूरेशन की बात करेंगे साठ मिनट आपको मिलेगा, एक क्वेश्चन एक नंबर का और 0.25 निगेटिव मार्किंग आपको होती है। एक क्वेश्चन एक नंबर का 0.25 निगेटिव मार्किंग, ये पहला फेज है, ठीक है। दूसरा जो रिटर्न होता है वहां पे निगेटिव मार्किंग नहीं होती और वो ऑफलाइन मोड होता है, ठीक है, ऑफलाइन मोड होता है। कट ऑफ की बात करेंगे बेटा, ये स्टेट वाइज होता है, इसका कट ऑफ पे मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। अब बात करते हैं, हमने रिटर्न की बात कर लिया, सिलेबस क्या होगा आपका पूरा अच्छे से देख लिया, उसके बाद सब्जेक्ट क्या क्या होता है, कितना टाइम लगता है आपको, ये सारी चीजें बता दिए। अब बात करते हैं फिजिकल की। फिजिकल के अंदर बहुत बड़ा चेंज किया गया आपकी बार। जो बच्चे पिछली बार दिए थे आप सभी लोग ध्यान से देख लेना बेटा, जो आपका दौड़ है वो 1600 मीटर यानी 1.6 किलोमीटर, जिसको दो मील बोलते हैं हम लोग, ये आपको दौड़ना होगा 6 मिनट 30 सेकंड के अंदर, और मेल के लिए, फीमेल के लिए बेटा 8 मिनट। ये आपका ड्यूरेशन है दौड़ लगाने का, इतने तक आपको करना पड़ेगा, इससे कम के अंदर। स्क्वाट यानी उठक बैठक आदमी यानी लड़के करेंगे 20 और लड़कियां करेंगी 15। बात करेंगे पुशअप, इसके बाद मेल करेंगे आपके 15 और फीमेल करेंगी दस। पहले क्या होता था, पुशअप लड़कियां लास्ट बार नहीं थी, मतलब लड़कियों को पुशअप नहीं करना था, ये फिजिकल क्राइटेरिया में नहीं था, सिर्फ उनको बेंट नहीं करना था। अब की बार क्या हुआ, पुशअप भी लड़कियां दस करेंगे, लड़के आपके बेंट नहीं करेंगे पंद्रह और लड़कियां करेंगी दस। पिछली बार जो बेंट नहीं था ये लड़के नहीं कर रहे थे, मैं आपको बता रहा हूं, पिछली बार में यहां पे खाली बैठा था और ये खाली था, ये दोनों जीरो थे। अब की बार दोनों इंक्लूड कर दिया, यानी कि सारे फिजिकल क्राइटेरिया से सबको गुजरना पड़ेगा। हाँ, बस क्वांटिटी जो है वो कम है, रेस में आपका टाइम ज्यादा दे दिया लड़कियों को, उसमें भी क्वांटिटी कम नहीं। सबसे ज्यादा लड़कियां जो फेल होती बेटा फिजिकल में तो, और खासकर दौड़ में, तो पढ़ाई में तो आप निकाल लोगे लेकिन दौड़ तैयार रखना अपना, तभी काम चल पाएगा। लड़के तो फिजिकल में खैर मार ही लेते हैं, वो सब रिटर्न में अपने बदमाशी की वजह से रुक जाते हैं ना, पढ़ाई लिखाई थोड़ी कम करते हैं। तो ये है आपका फिजिकल। इसके बाद क्या हो जाएगा, मेडिकल। मेडिकल में आपको नॉर्मल सा मेडिकल ध्यान रखना है, जो भी आपको लगे कि हमें मेडिकल में ये कमी है, अगर आपको सर्जरी हुई है, कभी ऑपरेशन हुआ, टेंशन मत लेना, एलिजिबल हो, ठीक है। मेडिकल की बातें सुन लेना मैं जो बता रहा हूं।
उसको कभी भी पूरा डिटेल में लिख के बैठा बताने बैठूंगा तो एक डेढ़ घंटा लग जाएगा, समझ में नहीं आएगा। जो बातें बोला चुपचाप सुनिएगा। अगर आपका कहीं भी हाथ में हड्डी कभी बचपन में टूट गया, गिर गए थे, उसके बाद अगर आपका प्लास्टर लगा, सब कुछ सही है, सही लोकेशन पे है, तो बिल्कुल आप एलिजिबल, उसको लेकर परेशान मत होना। सर मेरा ऑपरेशन हुआ, ये दिक्कत वो दिक्कत, ऑपरेशन वाले बच्चे भी एलिजिबल होते, कोई दिक्कत नहीं, बट वो हाँ सही हो गया रहना चाहिए जब तक आपका मेडिकल होता है perfectly, okay, more than at least six to nine month, उससे ज्यादा रहना चाहिए। उसके बाद बात करेंगे सर चश्मा एलिजिबल है, बिल्कुल चश्मा लगा सकते हो, लेकिन उसके बाद सिक्स बाई सिक्स आपका होना चाहिए, ओके। अब चश्मा में दिक्कत भी होती है, जैसे कि जब आप ज्वाइनिंग कर लोगे तो वहां पे जब अलग अलग ट्रेड में जाते हैं, सबमरीन में जाते हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर में जाते हैं, इन सब पे जाते हैं, तो उस हिसाब से वहां पे एलिजिबिलिटी होती है, उस हिसाब से आपका वहां पे सिलेक्शन होगा। फिलहाल हाँ एंट्री लेवल पे आप दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और साथ ही साथ बता दूं मैं आपका, जो भी आपको मेडिकल इशू कोई है जहां पे दवा ववा चलती है, जैसे किसी बच्चे को अस्थमा है तो अस्थमा पे हालांकि एलिजिबिलिटी नहीं है, लेकिन अगर नॉर्मल है कि ये, क्योंकि अस्थमा आजकल भी बहुत कॉमन डिजीज लोगों के अंदर मिल रहा है, तो अगर वो नॉर्मल है, थोड़ा बहुत एडजस्ट किया जा सकता तो कोई दिक्कत नहीं है, ओके। बहुत सारे बच्चों के अंदर अगर बेटा यहाँ पे जैसे छह उंगली निकली रहती है, अगर वो साइज ठीक है, छोटी सी है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर बड़ी साइज की निकली है तो फिर दिक्कत है, फिर ये लोग नहीं लेंगे, ठीक है। तो ये कहने का मतलब है। बाकी आप देख लीजिएगा कैरिंग अगर आपका हाथ नॉर्मल रहना चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं, मेरा हाथ इतना सीधा हो रहा है, इतना सीधा हो रहा है, उतना मैटर नहीं करता, थोड़ा बहुत रहना चाहिए। मतलब कि आप नॉर्मल जो काम करते हो डेली का क्रिया, उसमें कोई बाधा नहीं आना चाहिए। जितना दूसरे लोग परफेक्टली कर पाते उतना आप कर पाते हो कि नहीं, बेसिकली यही है ना। और बात करेंगे जो आपका फ्लैट फुट है, यानी कि आपका पंजा बहुत चिपका हुआ नहीं रहना चाहिए। इसको चेक करने के लिए आप अपने गीले पैर को रखो मिट्टी के ऊपर, देखो अगर गीला पैर आपका जो है, गीला पैर, ठीक है, जो आपका गीला पैर है बेटा, वो अगर ऐसा बना दे रहा है शेप तो इसका मतलब फ्लैट फुट है, और अगर ऐसा शेप बना रहा है, ऐसा शेप, तो इसका मतलब ये सही है, ठीक है, ये आपका सही माना जाता है, ये आपका फ्लैट फुट इसमें रिजेक्ट कर देते हैं। ऐसे नॉकनी हो गया, नॉकनी के लिए आप अपने पैर के बीच का गैप रहना चाहिए थोड़ा बहुत, बिल्कुल टच भी नहीं रहना चाहिए, बहुत ज्यादा गैप भी नहीं होना चाहिए ना। ये नॉर्मल मेडिकल आप सभी को अच्छे से पता है, बस इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। ईसीजी वगैरह आपका होता है। और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका आधार कार्ड, आपका टेंथ ट्वेल्थ की marksheet, residential certificate, PAN card, ये सारी चीजें आपकी लगती है। तो मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया होगा क्या करना है। अब इन सभी प्रोसेस में क्या आपको फिजिकल कभी भी चैलेंज कर सकता? नहीं कर सकता। क्या आपको कभी भी मेडिकल चैलेंज कर सकता? नहीं, क्योंकि आप फिट हो तो फिट हो, नहीं फिट हो तो नहीं फिट हो, वो क्लियर, उसमें कोई चैलेंजिंग वाली बात नहीं है। चैलेंज क्या कर सकता है, यानी क्या चीज आप सही कर सकते हो, क्या चीज आप खराब कर सकते हो, वो कर सकते हो आप रिटर्न, क्योंकि यहां पे कोई इंटरव्यू भी नहीं है, आपको सिर्फ रिटर्न निकालना, सीधे आपका सिलेक्शन।
बहुत अच्छी नौकरी, बेहतरीन नौकरी, इंडियन नेवी में जाने का मौका मिले, मतलब समझ लो दुनिया की बेस्ट नेवी में आप जा रहे हो, दुनिया की बेस्ट नेवी में। अभी आप रिसेंटली न्यूज सुनोगे, मार्कोस कमांडो मार के धुआं कर, कर, कर दिए सोमालिया वाले पायरेट्स को। तो बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही हाई क्वालिफाइड नेवी आपकी। आप जब जाओगे इसमें जॉब करने का मौका मिलेगा, आपकी जिंदगी को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि यार हम किस लेवल पे हैं, है ना। तो आप सभी के पास मौका बेटा जुड़ने का, तो जरूर जुड़ना, ठीक है। वैकेंसी मुझे लग रहा है दस पंद्रह दिन के अंदर आराम से आ जाएगा, इससे ज्यादा डिले नहीं होने वाला। ओके, बात करेंगे सबसे ज्यादा चैलेंजिंग की अभी मैं बात कर रहा था, तो उसमें कौन है? रिटर्न है। और रिटर्न के लिए सिलेबस आपको बता दिया इतना लंबा है, तो आपको टेंशन नहीं लेना। मैं बता दूं पहले, रिटर्न का टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि रिटर्न का best of best content, navy में सबसे ज्यादा सिलेक्शन दिलाने का रिकॉर्ड Exampur Defence Warrior के पास है, पिछली बार का भी, अब की बार का भी। आप सभी लोग navy SSR MR zero दो दो हजार चौबीस का जटायु बैच से जुड़ सकते हो। जो भी बच्चे एयरफोर्स में अब की बार एलिजिबल थे, मोस्ट प्रोबेबली बेटा आप नेवी में भी रहोगे, तो सभी लोग कोर्स आराम से परचेस कर सकते हो। आपकी एज अभी देख लो सत्रह से बीस के बीच में, तो आप मोस्ट प्रोबेबली एलिजिबल होगे। अब एग्जैक्ट डेट आपका नोटिफिकेशन आने के बाद पता चलेगा ना। इसकी जो प्राइस है बेटा फाइव डबल नाइन है। अगर आप सत्ताईस मार्च तक लेते हो, सत्ताईस मार्च के बाद लोगे तो ये सिक्स डबल नाइन का पड़ेगा एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप पे। तो अभी जाके कोर्स को परचेस कर लेना बिना कुछ सोचे समझे। बाकी जब भी नोटिफिकेशन आएगा, जैसा भी आएगा, उस वक्त हम लोग तैयारी और बूस्टअप कर देंगे। अभी आप शुरू कर लो तैयारी ना, वरना डिले हो जाता है, फिर साठ दिन मिलता, साठ दिन में क्या ही तैयारी करते हो, आप भी परेशान हम भी परेशान। उससे अच्छा आप पहले से हमसे जुड़ो, आराम से हम पढ़ाए, प्यार से मोहब्बत से टाइम दे के आपको पढ़ाए, मजा आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आप लोगों से कि इस बैच के अंदर क्या क्या मिलेगा आपको। आपको hundred percent live classes, hundred percent doubt free classes, on time syllabus complete होगा आपको, प्री टाइम टेबल मिल जाएगा, यानी जिस दिन हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे उसी दिन आपको पूरे बैच का टाइम टेबल दे देंगे, किस दिन क्या पढ़ाने वाले। एक हजार घंटे से ज्यादा क्लासेस होंगी आपको। ऑन टाइम डीपीपी, यानी जो भी चैप्टर हम आपको पढ़ाएंगे जिस दिन, उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम आपको देंगे प्रैक्टिस के लिए। और साथ ही साथ ऑन टाइम क्लास नोट्स, जो भी चीज यहां पढ़ाएंगे उसको पीडीएफ के फॉर्म में आपको दे देंगे नोट्स बनाने के लिए। अभी कभी आपकी क्लास मिस हो गई मान लीजिए, तो आप सब लोग रिकॉर्डिंग के फॉर्म में भी इस क्लासेस को देख सकते हो। सबसे अच्छा बेस्ट क्या होता है इस चीज का, इस चीज का बेनिफिट ये होता है, आपका जो कोर्स प्राइस होता है वो इतना होता है फाइव डबल नाइन, जिसके अंदर आप पूरे सब्जेक्ट का किताब भी नहीं खरीद सकते। अगर आप ऑफलाइन जाने की सोचते हो तो आप जितना आने जाने का, सिर्फ कोचिंग का नाम पता करने ढूंढने जितने आने जाने का पैसा लगेगा उतने का ये कोर्स है। और रहोगे तो वो अलग खर्च। और बहुत अच्छी तैयारी होती है ऑनलाइन, बहुत ही बेहतरीन होती है, क्योंकि इसमें इंटरव्यू नहीं है, तो इसमें कोई इंटरेक्शन होना जरूरी नहीं। इसमें सारा खेल है तैयारी का, आपके सेल्फ स्टडी का।
तो ये ऑनलाइन बहुत अच्छा स्कोर देता, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ऑनलाइन में नेवी का बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहा है। इसका एकमात्र रीजन है यहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं है, तो बच्चों से इंटरेक्शन, किसी से इंटरेक्शन की कोई जरूरत नहीं आपको। आप मेंटली क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो कि नहीं, आप दौड़ लगा रहे हो कि नहीं, बस आप ये काम घर पे बैठ के कर सकते हो, किसी से कोई लेना देना नहीं। आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, हम लोग इस बैच के अंदर क्वेश्चन भरपूर देते, भरमार लगाते लगाते थक जाओगे, इतने क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। तो आप सभी लोग बैच से जुड़ो, भटकने की जरूरत नहीं है। नेवी ऑनलाइन बहुत अच्छे से कर सकते हो और ज्यादातर बच्चे ऑनलाइन ही करते नेवी। बाकी एयरफोर्स में ऑफलाइन की जरूरत पड़ जाती है इंटरव्यू वगैरह के लिए, एनडीए में भी जरूरत पड़ जाती है, एसएसबी वगैरह होता है। नेवी में ऐसा कुछ भी नहीं, एंजॉय करिए, अच्छे से तैयारी करिए। फाइव डबल नाइन का पड़ेगा एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप पे, अभी जाके कोर्स को परचेस कर लेना जल्दी से जल्दी, बिना टाइम वेस्ट के, और अच्छे से तैयारी करते हैं हम लोग जबरदस्त तरीके से बिना टाइम वेस्ट के। ओके, थैंक यू आप सभी को, जय हिंद, जय भारत।